हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है knowledge TV पर। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से वीएमसी पर ड्रिलिंग की जाती है। ड्रिलिंग साइकिल के बारे में हम इसमें बात करेंगे। VMC simulator पर किस तरह से आप ड्रिलिंग कर सकते हैं और साथ ही में मैं टैपिंग के बारे में बताऊंगा। आज ही टैपिंग की एक और वीडियो आ जाएगी, तो मैं इनको दो पार्ट में बनाने वाला हूं, पहले ड्रिलिंग और उसके बाद में टैपिंग, ठीक है। तो अभी इस वीडियो में हम ड्रिलिंग सीखेंगे, किस तरह से ड्रिल किया जाता है, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पे VMC simulator में किस तरह से ड्रिलिंग होगी वो यहाँ देख सकते हैं। कुछ इस तरह से मैं बोल्ट होल सर्किल बनाऊंगा और ये ड्रिल होल होंगे, ठीक है। इसका पैटर्न क्या होगा, साइज क्या होगी, पहले उस ड्राइंग की बात कर लेते हैं, आपको ड्राइंग दिखा देता हूँ। तो गाइस ये देखिए, ये ड्राइंग है, ये 12 एम एम मोटी थिकनेस की एक प्लेट है जिसमें छः होल होने हैं, ड्रिल और टैप। कितने का होगा, M eight into one point two five. M eight के लिए सिक्स पॉइंट एट का ड्रिल हमको चाहिएगा, लेकिन सिक्स पॉइंट एट का ड्रिल इस simulator में होगा नहीं, इसलिए मैं सेवन का ड्रिल यूज करके ड्रिलिंग आपको करके दिखाऊंगा। ड्रिलिंग के बाद में अगला वीडियो बना दूंगा जिसमें एम एट का टेप इसमें चलेगा, ठीक है। पीसीडी आप देख लीजिए, पीसीडी जो है डाया 82, यहाँ से देख रहे हैं आप, ये डाया 82 है पीसीडी का, और छः होल में एम एट की टैपिंग करनी है। ये हमारा जॉब है, ठीक है। अब हम ड्रिलिंग करते हैं VMC simulator पे। गाइज मैंने simulator ओपन कर दिया है। सबसे पहले मैं आपको प्रोग्राम बताने से पहले आपको बता देता हूं कि टूल कैसा है। टूल यहां से देख सकते हैं। टूल कैसे सेलेक्ट करेंगे भाई, मैंने देखिए टूल नंबर वन में कर रखा है, आप टू थ्री फोर जिसमें भी आप करना चाहे उसमें आप लगा सकते हो। और यहाँ से यहाँ से टूल नंबर चेंज कर सकते हो। देखिए वन टू थ्री फोर, तो वन नंबर में मैंने पॉइंटेड ले रखा है 45 डिग्री का ड्रिल। देखिए इसमें पॉइंटेड थर्टी डिग्री का आप ले सकते हैं। डायमीटर इसमें आप कम कर सकते हैं। डायमीटर मुझे सात एम एम का चाहिए तो सात एम एम डायमीटर, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं सात एम एम डायमीटर का मैंने ये टूल लिया है, ओके। ये टूल की बात होगी भाई। जॉब की बात करें तो जॉब मैंने एक ढाई सौ बाई ढाई सौ की प्लेट ली है, जिसमें हम वही सेम जो बयासी की पीसीडी पे एम एट की टैपिंग होनी है छः होल, सेम वही पैटर्न बनाएंगे, ठीक है। क्योंकि इस simulator में हम राउंड पीस सेलेक्ट नहीं कर सकते, रेक्टेंगुलर ही सिलेक्ट होगा। ये इस simulator की कंडीशंस हैं। तो भाई रेक्टेंगुलर में मैंने ले लिया है पचास एम एम थिकनेस का, इसमें बारह एम एम तक मैं टैपिंग कर दूंगा, ठीक है। आपको जस्ट फॉर्मेट क्लियर होना चाहिए कि किस तरह से होता है, बाकी आप कर लेंगे। मैंने प्रोग्राम भी सेव कर रखा है। प्रोग्राम आप कोई भी प्रोग्राम बनाए वो यहाँ से सेव कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए मैंने ड्रिलिंग एंड टैपिंग के नाम से सेव कर रखा है। आप यहाँ पे नाम डाल सकते हैं लिख के, यहाँ पे क्लिक करेंगे और नाम लिखेंगे और यहाँ से सेव करके ओके कर देंगे, सेव हो जाएगा, ठीक है। तो प्रोग्राम सेविंग हो गया है। अब हम प्रोग्राम दिखा देते हैं आपको। ये है हमारा प्रोग्राम, इसको सिंगल ब्लॉक में मैं चलाता हूँ, ठीक है।
सिंगल ब्लॉक मैं यहाँ से ऑन कर देता हूँ। ये सिंगल ब्लॉक का सिंबल है, सिंगल ब्लॉक ऑन कर दिया ताकि आपको पूरा पता चलता जाए। जी फिफ्टी फोर मैंने वर्क कोऑर्डिनेट जो हमारा सिस्टम है वो वाला जी फिफ्टी फोर में हमारी ऑफसेट होगी, वो यूज किया है। जी ट्वेंटी वन होता है मीट्रिक में प्रोग्राम बनाने के लिए। अगर आप इंचेज में प्रोग्राम करना चाहते हैं तो जी ट्वेंटी यूज करेंगे। कई मशीनों में ये लिखने की ज़रूरत भी नहीं होती, कारण ये है कि पैरामीटर में से ही ट्वेंटी वन या ट्वेंटी जो ऑप्शन है इंचेज और मीट्रिक वाला वहीं से करके रखते हैं मशीन में, ठीक है। जी फोर्टी होता है tool nose radius compensation cancel, ठीक है, कटर रेडियस कंपनसेशन कैंसिल, ये वही है फोर्टी वन फोर्टी टू को कैंसिल करने के लिए। कंपनसेशन कैंसिल हो गया भाई रेडियस वाला। जी एटी कनेक्ट साइकिल जो भी है उस वो कैंसिल हो जाएंगे। G forty nine, forty nine होता है टूल लेंथ कंपनसेशन जो होता है ना जी फोर्टी थ्री, उसको कैंसिल करने के लिए। और जी नाइन्टी होता है एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग, ठीक है। ये शुरू में इसलिए डालते हैं, अगर किसी भी पहले प्रोग्राम में, कोई भी प्रोग्राम में अगर गलती से रह गया हो, एक्टिवेट रह गया हो, तो वो डीएक्टिवेट हो जाएंगे, आपके इस प्रोग्राम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो ये हैबिट में ही रखते हैं। इसके बाद में tool number one M zero six. अब भाई सिंगल ब्लॉक में चलाते हैं। सबसे पहला ब्लॉक रीड करेगी मशीन, ये जस्ट जो भी कैंसिल है कमांड है उनको कैंसिल कर देगी, कोऑर्डिनेट नंबर सेलेक्ट कर लिए। Second number line tool number one, यहाँ पे देखिए टूल नंबर वन सेलेक्ट हो गया, ठीक है। मैं इसको जूम कर देता हूँ, ये भाई टूल नंबर वन हमारा यहाँ पे सिलेक्ट हो गया है, ठीक है जी, सिलेक्ट हो गया। नेक्स्ट ब्लॉक एस पच्चीस सौ एम थ्री, अब देखना ये घूमेगा, पच्चीस सौ के आर पी एम से घूम गया भाई। एम जीरो थ्री मतलब क्लॉकवाइज रोटेशन, ठीक है, और M zero four anti clockwise rotation. ये एम कोड और जी कोड आप देखेंगे तो इजीली आपको क्लियर हो जाएगा। इसके बाद में जी जीरो रैपिड में जाएगा, जी जीरो रैपिड ट्रेवल्स होता है। G forty three full forty three होता है टू लेंथ कंपनसेशन, और फोर्टी थ्री के साथ में एच ज़रूर यूज करते हैं जो कि मशीन में मिलता है। मशीन में आप देखेंगे तो ऑफसेट के साथ में ये एच वाला ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे आप टूल की हाइट डालते हैं, ओके। तो एच वन एक नंबर टूल है तो मैं एच वन ही यूज कर रहा हूँ, और एक्स उसके बाद ये करते हैं सबसे पहले, ठीक है जी। एच वन सेलेक्ट कर लिया इसने, टूल जो टूल की हाइट है ऑफसेट है वो मशीन कैलकुलेट कर लेगी। फिर मैं इसको बोल रहा हूँ एक्स में जीरो पॉइंट जीरो पे, वाई फोर्टी वन पे। एक चीज़ और आपको बता देता हूँ, मैं जो इसकी ऑफसेट है ना मैंने सेंटर में लिए भाई, ऑफसेट दिखा देता हूँ कैसे। यहाँ से जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे और जो ये प्रोग्राम है इसको, इसको वर्क पीस को ओपन करेंगे और कोऑर्डिनेट सिस्टम में देखिए, ये देखिए जीरो जीरो पे, मतलब इसका जो सेंटर है उसमें मैंने इसको ऑफसेट जीरो जीरो कर रखी है। अब आप ये बोले कि सर मुझे तो यहाँ कॉर्नर में करना है, तो आप कॉर्नर में भी कर सकते हो भाई। जो जॉब है, जॉब देखिए कितने का है, दो सौ पचास बाई दो सौ पचास, मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, तो एक्स माइनस एक सौ पच्चीस, वाई माइनस एक सौ पच्चीस इस कॉर्नर में आ जाएगा। अगर आप एक्स प्लस में एक सौ पच्चीस और वाई एक प्लस में, वाई माइनस में एक सौ पच्चीस रखेंगे तो यहाँ आ जाएगा, दोनों प्लस में रखेंगे तो यहाँ आ जाएगा। अभी दिखाता हूँ आपको किस तरह से होगा। देखिए यहाँ पे माइनस एक सौ पच्चीस करेंगे एक्स में तो ये भाई यहाँ पे आ गया इस वाले। अब वाई में माइनस एक सौ पच्चीस कर देंगे तो इस कॉर्नर पे आ जाएगा। ये हो गई आपकी ऑफसेट इस कॉर्नर पे। अब जहाँ चाहें वहाँ कर सकते हैं। अब आप ये बोलें कि मुझे इस कॉर्नर पे करना है तो एक्स को प्लस में कर दो, वाई में ये वाई ये नहीं रहने दो, वाई एक सौ पच्चीस कर दो, क्योंकि ढाई सौ बाई ढाई सौ का अपना जो ये है क्यूब है, एक सौ तेईस चौबीस पच्चीस, ठीक, यहाँ ऑफसेट होगी। ऐसे करके आप कहीं पे भी ऑफसेट ले सकते हो, इसमें प्रोग्राम में वहीं से ये ऑफसेट रीड करेगा, ठीक है। तो मैं इसको जीरो जीरो कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसके सेंटर में ही ऑफसेट चाहिए। Simulator में ये और प्रॉब्लम आती है बहुत से लोगों को कि ऑफसेट कैसे लेना है, ठीक है। अब देख सकते हैं इसके सेंटर में ऑफसेट है और वहाँ पे भी आपको दिखा दूंगा मैं, यहाँ पे भी शो कर देगा ऑफसेट, आप चाहें तो देख सकते हैं। इनको ऑन करने से देखिए, ये देखिए सेंटर में ऑफसेट दिखा रहा है, इसके सेंटर में ऑफसेट है, ओके, ठीक है भाई, ऑफसेट वाला क्लियर हो गया। अब हम प्रोग्राम को हमारे को रन करते हैं। टूल नंबर वन सेलेक्ट हो गया था, आरपीएम इसने ले लिए थे। आरपीएम के बाद में यहाँ पे tool height compensation X zero Y forty one पे ये आ गया है, ठीक है। इसके बाद ये देखिए रैपिड में आया नीचे, इसको मैं जूम कर देता हूँ। ये जूम के लिए है और ये इसको टिल्ट करने के लिए, देखिए ऊपर नीचे थोड़ा इधर झुकाने के लिए ये वाला ऑप्शन है। ये जूम इन आउट के लिए, ये इसको इधर उधर आगे पीछे लेफ्ट राइट मूवमेंट के लिए ये वाला ऑप्शन, ये वाला लेफ्ट राइट मूवमेंट के लिए, ये इसके जो व्यू है उसको चेंज करने के लिए होता है, ठीक है। और इसमें जो ये आप देख रहे हैं ऑफसेट और ये जो इसका टूल का पाथ है वो अगर देखना चाहें तो इनको ऑन करके रखो, अदरवाइज़ आप ऑफ कर सकते हैं। ये देखिए इसको ऑफ कर देंगे तो टूल पाथ ऑफ हो जाएगा, इसको ऑफ कर दोगे तो आपका एक्स वाई जेड जो भी शो कर रहा है वो नहीं शो करेगा। तो मैं अभी टूल पाथ ऑन कर देता हूँ, ठीक है। ये पिंक कलर में आ रहा है मतलब रैपिड में आया है। जब ये फीड में चलेगा तो आपको ग्रीन कलर का शो होगा, ठीक है। अब देखिए जेड दस, जेड दस पे वो आ गया, तो उसके बाद ये होल कर रहा है। ये जो cordinate है ये कैसे आए हैं ये मैं आपको बता दूंगा। ये लो जी, छः होल हो गए पूरे। अब इनमें देखिए एक्स माइनस पैंतीस पॉइंट पाँच ये वैल्यू कहाँ से आई, और ये वाली आप जो देखेंगे पहले प्रोग्राम का एम जीरो फाइव से स्पिंडल स्टॉप हो गया होगा। देखिए अभी दिखाता हूँ आपको जूम इन आउट करके, और इसको थोड़ा सा स्पिंडल स्टॉप देखिए हो चुका है। और इसके बाद में एम जीरो नाइन से कूलेंट ऑफ होता है, एम जीरो मैंने लगा रखा है। इसके बाद टैपिंग का प्रोग्राम है जिसका अगली वीडियो में हम बात करेंगे, ठीक है। अभी आपको बता देता हूँ कि जो ये coordinate है ये कैसे निकाले, देखिए ये coordinate आप पोलर coordinate यूज करके G fifteen G sixteen use करके भी आप डिग्री डाल के भी बना सकते हैं, लेकिन इस simulator में आप पोलर coordinate यूज नहीं ले सकते, ये काम नहीं करता इसमें, मैंने चेक कर लिया है और इसमें coordinate निकाल के ही आपको करना पड़ेगा। अब ये coordinate मैंने कैसे निकाले, देखिए X zero point zero, Y forty one point zero, ये बिल्कुल ईजी है। एक ऐप है, वो ऐप मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से यूज करना है। यहाँ पे देखो भाई, तो दोस्तों ये है वो ऐप कोऑर्डिनेटर। कोऑर्डिनेटर आप डाउनलोड करेंगे, प्ले स्टोर में मिल जाएगा। ये ऐप है आपका भाई, आर्क कितने का है, तीन सौ सिक्स, थ्री सिक्सटी डिग्री का है। एंगल अपने आप आ जाएगा जब आप नंबर ऑफ होल डालेंगे। सेंटर एक्स में मेरा जीरो है, वाई में मेरा सेंटर जीरो है, ठीक है जी। होल का, होल का जो डायमीटर, होल एक्सिस डायमीटर, मतलब यहाँ पे आपको पीसीडी डालनी। पीसीडी कितनी है, बयासी की पीसीडी है। होल डायमीटर, होल कितने का भाई, सात एम एम का मेरा होल है, ओके, सात एम एम डायमीटर का होल है। नंबर ऑफ होल कितने, छः होल मेरे को बनाने हैं। स्टार्ट एंगल, अब स्टार्ट एंगल की बात करते हैं। आप drawing देखेंगे ना दोस्तों, ये देखिए drawing, इसमें ये जो होल है ना, ये इस वाले सेंटर पे आ रहा है। अगर इस लाइन पे रहता तो मैं स्टार्ट एंगल जीरो डिग्री कर देता, मेरा एक होल यहाँ से शुरू होता है और छः होल बन जाते। लेकिन मेरे को होल यहाँ से शुरू करना है, क्योंकि ये वाला होल यहाँ से, ये वाला जो होल है ये आ रहा है ना बिल्कुल सेंटर में, या फिर यहाँ से शुरू करो तो मैं एंगल नब्बे डालूंगा या फिर दो सौ सत्तर डालूंगा, तो एग्जैक्ट इस तरह के होल बनेंगे। अभी देखो आपको बना के दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पे एंगल डालता हूँ नाइन्टी डिग्री, ठीक है। नाइन्टी डिग्री करके आप यहाँ से प्रीव्यू कर सकते हैं। प्रीव्यू जब करोगे तो देखिए आपको एग्जैक्ट वही पैटर्न बन रहा है, ठीक है। अगर यहीं पे मैं एंगल जीरो डिग्री कर देता तो देखिए क्या प्रॉब्लम होती, आपका जो फॉर्मेट है ना वो नहीं आएगा, coordinate सही नहीं आएंगे। यहाँ से प्रीव्यू करके देखोगे, देखिए यहाँ पे आ गया ना, ये होल इस तरह से नहीं है, जबकि हमारा एक होल यहाँ पे, एक होल यहाँ पे। अगर आप दो सौ सत्तर भी कर देंगे तो भी आपका सही आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्ट एंगल यहाँ से देखिए टू सेवेंटी कर देता हूँ और प्रीव्यू करता हूँ, देखिए सेम पैटर्न आ गया। इसमें भी आपके coordinate सही आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान रखना है। यहाँ पे मैं नाइन्टी कर देता हूँ, नाइन्टी करके और जब आप यहाँ पे आउटपुट पर क्लिक करेंगे, आउटपुट पे क्लिक करते ही आपके coordinate आ जाएंगे। पहला होल है एक्स जीरो पॉइंट जीरो पे, वाई इकतालीस पे, ठीक है। एक्स माइनस पैंतीस पॉइंट पाँच जीरो सात, वाई बीस पॉइंट पाँच, एक्स माइनस पैंतीस पॉइंट पाँच जीरो सात, वाई माइनस बीस पॉइंट पाँच, X minus zero, minus zero मतलब आप जीरो ही डालोगे वहाँ पे, ठीक है। एक्स और वाई माइनस इकतालीस, एक्स पैंतीस पॉइंट पाँच, वाई माइनस बीस पॉइंट पाँच, एक्स पैंतीस पॉइंट पाँच, वाई बीस पॉइंट पाँच, ठीक है। ये coordinate सेम मैंने सेम वहाँ पे डाल रखे हैं और हमारा जो पैटर्न है ड्रिल का वो बन गया है।
अब यहाँ पे देख लीजिए आप, ये कंप्लीट हो गया है ड्रिल होल का। और यहाँ पे देख सकते हैं पूरा टूल पाथ भी आप चेक कर सकते हैं किस तरह से टूल पाथ इसका रहा है। अगर अभी चलाएंगे तो टूल पाथ पूरा शो हो जाएगा, ठीक है। इसका मैं सिंगल ब्लॉक हटा के आपको चला के दिखा देता हूँ किस तरह से, इस तरह से टूल नंबर वन सेलेक्ट होगा, ठीक है। और ये टूल का पाथ रहेगा, ठीक है। ये बारह एम एम डेप्थ में होल हो गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बारह एम एम में ही मैंने किए हैं। ये जॉब के अंदर भी दिखाई दे रहे हैं ट्रांसपेरेंटली। तो और एक चीज़ और इसमें जो हमारा ड्रिलिंग का फॉर्मेट है, वो ड्रिलिंग का फॉर्मेट मैंने इसमें अभी एक्सप्लेन नहीं किया है। ड्रिलिंग का फॉर्मेट ये है भाई, G ninety eight, G ninety eight होता है, G eighty one, eighty one drilling के लिए यूज होता है। एक्स और वाई की पोजीशन हमने ऊपर ही डाल दी, आप यहाँ भी डाल सकते हो वैसे तो। एक्स वाई की पोजीशन ऊपर डाल दी पहले होल की। G98 इसलिए होता है ये आर लेवल तक, वो इनिशियल लेवल तक रिटर्न होगा। अगर आप यहाँ पे G99 यूज करेंगे तो ये आर लेवल जो है, जो आर हम देते हैं आर लेवल, वहाँ तक रिटर्न होगा। तो G98 initial level के लिए होता है, ठीक है। जेड माइनस बारह मतलब कितनी डेप्थ में आपको जाना है वो, आर रिट्रिक्शन पॉइंट आर तीन एम एम और फीड मैंने दे रखी है तीन सौ, ठीक है। बाकी ये कोऑर्डिनेट है सेम। तो ये होता है ड्रिलिंग का पैटर्न। अब टैपिंग की बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो आज ही उसका वीडियो साथ में ही आ जाएगा, आप देख सकते हैं, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आज का वीडियो कैसा था कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.